ये फाइज़र के Q4 result के बारे में। फाइज़र के Q4 के रिजल्ट आ गए हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, फ्री है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चेक कर लेते हैं कैसे आए हैं रिजल्ट। डिविडेंड डिक्लेयर किया है कि नहीं? जी हाँ, तीस रुपये का डिविडेंड उन्होंने डिक्लेयर कर दिया है और पाँच रुपये का एक स्पेशल डिविडेंड डिक्लेयर किया, तो टोटल थर्टी फाइव रुपीज़ का डिविडेंड डिक्लेयर किया। तो जितने भी आपको शेयर है उसको इंटू थर्टी फाइव कर लीजिए, उतना डिविडेंड आपको मिल जाएगा। वैक्सीन के नाम पे काफ़ी इस शेयर के अंदर ऑपरेटर ने मज़े उठाए हैं, कभी शेयर को चढ़ा दिया, कभी शेयर को गिरा दिया। बाय the way सारे फिगर्स आपको रुपीज़ इन करोड़ में आते हुए देखने को मिलेंगे। टोटल इनकम की बात करें five seventy one crore, last quarter six hundred and eight crore, तो क्यू ऑन क्यू गिरे हैं। वाई ऑन वाई की बात करें तो हल्के से बढ़ते हुए नजर आए हैं। Financial year on year check करें तो इन लाइन है, ना कोई बहुत बढ़त है ना कोई बहुत बड़ी गिरावट आपको आते हुए देखने को मिल रही है। टोटल एक्सपेंस की बात करें तो जो टोटल एक्सपेंस आया है कंपनी का फोर थर्टी टू थर्टी करोड़ का आया है। ईयर ऑन ईयर चेक करें तो वन सिक्स सिक्सटीन हंड्रेड करोड़ से सिक्सटीन फिफ्टी करोड़ हो गया है। तो ओवरऑल एक्सपेंस भी इन लाइन आपको आते हुए देखने को मिल रहे हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें net profit for the year की, अगर हम बात करें तो जो net profit for the year हुआ है हंड्रेड करोड़ का हुआ है। Last quarter one forty one crore का था, लास्ट ईयर सेम पीरियड में हंड्रेड एंड थ्री करोड़ का था। वाई ऑन वाई भी गिरा है, क्यू ऑन क्यू भी गिरा है। Financial year on year check करें फाइव हंड्रेड एंड नाइन करोड़ से फोर नाइन्टी सेवन करोड़ पे प्रॉफिट आ गया है। तो ईयर ऑन ईयर भी प्रॉफिट गिरता हुआ सा नजर आया है। रिजल्ट ओवरऑल ज़्यादा खास आते हुए देखने को नहीं मिल रहे। हंड्रेड एंड इलेवन से E P S hundred and eight की हो गई है, ट्वेंटी टू का ई पी एस अब ट्वेंटी वन का हो गया है। ओवरऑल जो रिजल्ट है वो इतने कुछ खास नज़र नहीं आ रहे। एक बार कंसोलिडेटेड वाले भी चेक कर लेते हैं, I guess stand alone ही है क्योंकि इसके अंदर कोई और कंपनी है नहीं। तो ओवरऑल रिजल्ट अच्छे नहीं है। अगर किसी के पास है तो मैं प्रॉफिट बुकिंग की राय दूंगा। अभी इसके अंदर काफ़ी हायर लेवल पे चल रहे हैं। हल्का सा अगर आपको अच्छा खासा डिप मिलता है तो अगर आपके पास बहुत नीचे की वैल्यू के हैं तो थोड़ा आप एवरेज भी कर सकते हो। और इमीडिएटली अगर किसी को बाय करना तो डिप्स पे आप चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए आपको होल्ड करना पड़ेगा। फोर थाउजेंड से फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड के बीच में आपको मिलेगा, तो I guess ज़्यादा बेटर होगा वो प्राइस पे बाय करना। तो अगर किसी के पास नहीं है तो थोड़ा वेट कीजिए, डिप्स पे बाय कीजिए। जिसके पास है पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग या प्रॉफिट बुकिंग पे ध्यान दे सकते हैं। ये मेरी ओपिनियन है, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूँ। आप आपके एक बार सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर से ज़रूर बात कर लीजिएगा। जो भी प्रॉफिट लॉस होता है वो आपकी और उनकी जिम्मेदारी होगी। धन्यवाद।